एक तरफ UAE, साउधी अरब, कतर, कुवेट ये सब मुस्लिम देश डेवलप्मेंट कर रहे हैं, क्रूडाल बेज कर दुनिया बर का पैसा कमा रहे हैं, इन देशों में बड़ी-बड़ी हैराइस बिलिंग्स बन रही हैं, एडवास्ट इंफरस्ट्रक्चर खड़ा हो रहा है और इनकी गर्वर्मेंट लगतार टूरिजम को सपोर्ट कर रही है, इन्वेस्टमेंट लाने की कोशिश कर रही है, ये इस्लामिंग देश अपने देश में कटरबंती दाक्तों को सिमित कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ आज भी पलस्तीन है, पाकिस्तान है और टर्की ज जो भारत को लेकर लगता जहर उगलता रहता है, अल जजजीरा कतर बेस्ट न्यू चैनल है, और आपने देखा होगा कि इनके रिपोर्टर्स हमेशा ही भारत की आलोशना करते हैं, जंगु कश्मीर का मुद्दा हो, राम मंदिर उद घाटन हो, या फिर फार्मर्स लाओ, जै फिर भारत की मुस्लिम आनॉर्टी से जुड़ा भारत का कोई मुद्दा हो, अल जजजीरा की तरव से भारत को लेकर हमेशा ही नेगेटिव रिपोर्टिंग की जाती है, परदान मंतरी मोदी को एंटी मुस्लिम हिंदू नैशनलिस लीडर के रूप में प्रोजेक्ट क प्रोजेक्ट की आजाता है, अब जो ये अलल जजीरा है, ये ना सिर भारत को लेकर ऐसी रिपोरटिंग करता है बलकि ये मेडियाऊज इसरेल के वारे में भी यहिसे रिपोर्ट करता है, इसरेल के परधान मंतरी बेंजमिन नेतनियाव को भी पिम मोदी की तरह बुरा भल का जाता है और सेम मुस्लिम उम्मा के नाम के उपर इसराइल पर भी जूटे आरोब लगा जाते हैं फेक प्रोपेगंडा फलाए जाता है यानि ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत और इसराइल अल-जजीरा के दुनिया में सबसे बड़े विक्टिम्स हैं मुस्लिम वर्ल्ड इसराइल ने अल-जजीरा की पोल पूरी दुनिया के सामने खोल दी है और ये बताया है कि अल-जजीरा का जो पलेस्तीन विंग है उसमें हमास के आतंकी किस तरह से शामिल हैं दरसल इसराइल के जो गाज़ा पट्टी के उपर हमले चल रहे हैं उसी हमले में इसराइल उनिफॉर्म में पिक्चेस भी जारी कर दिये हैं जिसमें वो मिजाल लॉंचर्स की ट्रेनिंग दे रहा है मिल्ट्री ड्रोन्स को एसेस कर रहा है और हमास के आतंकियों के साथ खड़ा है यानि कि ये रिपोर्टर डियूल जॉब के उपर था इसके लाबा एक और एस ट्र तरह से उनको सपोर्ट करता है अभी और ना जाने कितने रिपोर्टर्स कैमरामेन और स्टाफ ऐसा होगा जो अलजजीरा के साथ साथ हमास का अतंकी भी होगा ये वही रिपोर्टर्स है जो धरम के नाम के उपर पूरी दुनिआ को गुमरा करने की कोशिश करते हैं और भार लेंडना चलाए जाता है